नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। ऐ दिल मत कर इतनी मोहब्बत किसी से, इश्क में मिला दर्द तू सह नहीं पाएगा, टूट कर बिखर जाएगा अपनों के हाथों से, किसने तोड़ा ये भी किसी से कह ना पाएगा। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज जिनका बर्थडे है या एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारी गुड विशेस। तो चलिए अब शुरू करते हैं। फिक्र मत कर बंदे, कलम कुदरत के हाथ है, लिखने वाले ने लिख दिया तकदीर तेरे साथ है। फिक्र करता है क्यों, फिक्र से होता है क्या, रख खुदा पर भरोसा, देख फिर होता है क्या। मुस्कुराते रहोगे तो दुनिया आपके कदमों में होगी, वरना आंसुओं को तो आंखें भी पनाह नहीं देती। आपको भी हमेशा मुस्कुराते रहना है, घबराना नहीं। मेहनत करके कुछ कर दिखाओ ऐसा कि एक दिन पूरी दुनिया कदमों में हो। उठो तो ऐसे उठो, फकर हो बुलंदी को, झुको तो ऐसे झुको, बंदगी भी नाज करे। खुद को यूं खोकर जिंदगी को मायूस ना कर, मंजिलें चारों तरफ है, रास्तों की तलाश कर। आप भी मायूस ना हो कि रास्ते बंद हो गए हैं, रास्ते बंद नहीं हुए, अरे रास्ते तो खुले हैं, सिर्फ आपने उनको तलाशना यानी खोजना बंद कर दिया है।
सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए भाग्यशाली रंग यानी कि जो लकी कलर है आज का, वो रहेगा मैरून रंग का और आपके लिए शुभ अंक रहने वाला है एक। आज जो है अगर किसी के लिए मन में कड़वाहट भरी हुई है तो उसे माफ जरूर कर दीजिएगा, बहुत बढ़िया रहेगा। इससे जो है आपकी सेहत बेहतर होगी और आपके कर्म अच्छे भी होंगे। फिजूल की चिंता मत कीजिएगा, परिस्थितियां जल्दी ही अनुकूल हो जाएंगे। परिस्थिति के प्रति अनासक्ति का भाव रखिए, इससे आपको बहुत ही ज्यादा लाभ मिल सकता है। नेगेटिव सोच से बचकर रहना होगा और नकारात्मक सोच रखने वाले व्यक्तियों से भी दूर रहें। अगर मोटे अक्षरों में मैं कहूं कि आज आपको बुरी संगत से बचना होगा। अगर आप बुरी संगत से बचते हैं तो ही आप में पॉजिटिविटी रहेगी सारा दिन। किसी भी स्थिति में फैसला लेने से पहले थोड़ा आपको इंतजार कर लेना चाहिए तो बेहतर होगा। या फिर अगर आप किसी बड़े बुजुर्ग या फिर किसी एक्सपर्ट की राय लेते हैं तो उसमें आपको ज़्यादा हद तक फ़ायदा देखने को मिल सकता है।
आजकल जो है आपका अपने खुद के ऊपर विशेष रूप से ध्यान देना आपके व्यक्तित्व को निखार रहा है, यानी इस समय जो है आप अपने पर्सनालिटी पर ध्यान दे रहे हैं। साथ ही साथ अन्य क्षेत्रों में भी उन्नति के लिए प्रयासरत है। वक्त जो है आपके पक्ष में चल रहा है, सितारे आपके साथ है। आज आप अपनी प्रभावशाली वाणी के द्वारा परिस्थितियों को ज्यादा अपने पक्ष में करने में सफल रह पाएंगे और इससे आपको उन्नति में बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। कभी-कभी आपका अत्यधिक स्वार्थी हो जाना दोस्तों के साथ संबंधों को बिगाड़ सकता है, इसीलिए आज आपको इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। स्वार्थी मत बनिएगा। आज किसी यात्रा या फिर घूमने फिरने से भी आपको बचना चाहिए। कोई लाभ नहीं होगा, बल्कि काम का नुकसान हो सकता है। ज्यादा भावुकता से भी बचना होगा। सबसे पहले आपको जो है अपना ऑफिस का काम निपटा लेना चाहिए, वरना अगर वो इनकम्प्लीट रह गया तो आपको बॉस से जो है निराशा हाथ लग सकती है। वहीं आज के दिन कुछ चुनौतियां और परेशानियों से भरा भी दिन हो सकता है। किसी बात की चिंता करने के बजाय उसका हल निकालने का आपको प्रयास करना चाहिए। अगर आप ऐसा करेंगे तो जल्दी ही सही नतीजे पर पहुंच पाएंगे। सब कुछ जानते हुए भी अगर आप चुप रहें तो बेटर रहेगा, और अगर आप चुप ना रहे तो आपके प्रियजनों को नुकसान हो सकता है। भलाई आज इसी में है कि आज आपको अपना मुंह नहीं खोलना चाहिए। आज निजी जीवन से रिलेटेड कोई इंपॉर्टेंट फैसला लेने से पहले किसी से सलाह तो ज़रूर लीजिएगा, जैसा कि मैंने अभी पहले कहा था। आज अपने मूड को भी स्विंग को नियंत्रण करके रखिएगा, यानी जो मूड है ज़्यादा भावुकता भी नहीं अच्छी है, ज़्यादा गुस्सापन भी नहीं अच्छा है। अगर आज के दिन हम नॉर्मल रहेंगे तो बेटर रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं। ग्रहों की स्थिति ये भी कह रही है कि आप पर घर पर ही रहकर सारे के सारे काम निपटा सकते हैं, ये बहुत ही बढ़िया बात है। अपने इंपॉर्टेंट फैसले स्थगित ही रखें, क्योंकि हर काम में कुछ बदलाव लाने की अभी ज़रूरत है। इसीलिए पहले रूपरेखा तैयार करें, एनालिसिस करें कि क्या आपको सही करना है और क्या नहीं। अगर आप कुछ बदलाव करते हैं तो आने वाले दिनों में इसका बहुत ही ज़्यादा फायदा आपको देखने को मिल सकता है। आज पैसे से रिलेटेड किसी लेन देन में कुछ गड़बड़ी हो सकती है और कोई पुराना रुका हुआ काम भी पूरा करना पड़ सकता है, जिसकी वजह से कुछ तनाव उत्पन्न हो सकता है। ध्यान रखिए, पैसे का लेन देन जब करेंगे तो आप पैसों को गिनकर देखिएगा, ये ना हो कहीं जो पैसे हैं वो कम हो या ज़्यादा हो। इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखना होगा, वरना आपको फालतू की टेंशन हो सकती है।
तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे की ओर और बात कर लेते हैं हम लव लाइफ के बारे में। तो आज जो है वो जीवन साथी के साथ कुछ समय व्यतीत करने का है और भविष्य संबंधी कुछ योजनाएँ बनाने का है। आज जो है आप अपने बच्चों को लेकर भी कोई प्लानिंग कर सकते हैं आने वाले जीवन में कि उनके लिए क्या सही है और क्या गलत है। आज आपको कुछ हल भी बहुत अच्छे मिल सकते हैं। जो लोग अविवाहित हैं और जो प्रेमी हैं उनके लिए समय जो है बहुत ही अनुकूल कहा जा सकता है। ज़्यादा बेस्ट तो नहीं रहेगा लेकिन अच्छा रहेगा। पति पत्नी के जो आपसी संबंध है उनमें जो है मधुरता देखने को मिल सकती है। जो पिछले दिनों में लड़ाई झगड़े चल रहे थे उनमें अब शांति की भावना देखने को मिल सकती है। काफी हद तक सुलझ सकता है फैसला। फिजूल के प्रेम संबंधों में अपना समय बर्बाद मत कीजिए, यानी कि किसी से फ्लर्ट मत कीजिए। अगर आप किसी से प्रेम करना ही चाहते हैं तो सही मायने में सच्चा प्रेम कीजिए तो ही फायदा होगा, वरना आपको नुकसान झेलना पड़ सकता है। प्रियजनों से बेवजह वाद विवाद भी हो सकती है, इससे आपको पूर्ण रूप से बचना होगा, नहीं तो किसी बड़े झगड़े का स्वरूप ले सकता है और इससे आपका जीवन साथी बहुत ज़्यादा प्रभावित हो सकता है। और याद रखिए, इससे आपके जीवन साथी की मान हानि, मान सम्मान में गिरावट भी आ सकती है। इसलिए सोच समझ कर ही बोलिए, तोल मोल कर बोलिएगा। तो चलिए बात करते हैं व्यवसाय यानी कि बिजनेस और करियर के बारे में। कार्यस्थल से भेजे गए माल की किसी वजह से वापसी हो सकती है। उसका कोई भी कारण हो सकता है जिसकी वजह से नुकसान झेलना पड़ सकता है। बेहतर यही होगा कि आप अपने माल की जांच पड़ताल करके ही उसे बाहर भेजिएगा। इसलिए माल की क्वालिटी का ध्यान रखना होगा। नौकरी पेशा व्यक्ति भी ध्यान रखिए कि कोई भी काम गलत हो जाने से दोबारा मेहनत करनी पड़ सकती है, इसलिए सोच समझकर आगे बढ़िए, वरना आपको डबल मेहनत करनी पड़ेगी, जिसकी वजह से थकान होना स्वाभाविक हो सकता है। आज जो है नौकरी बदलने का भी योग बना हुआ है। करियर के लिए बहुत ही दिन बढ़िया कहा जा सकता है। अगर आप जॉब के लिए आज के दिन इंटरव्यू देते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिल सकते हैं आप में से कुछ लोगों के लिए। वहीं आज कार्य क्षेत्र में कोई भी इंपॉर्टेंट फैसला भी लेने से बचना होगा, क्योंकि कुछ वाद विवाद से रिलेटेड स्थितियां पैदा होने की संभावना दिख रही है। ऐसे सितारे बने हुए हैं। बेहतर होगा कि कोई भी कार्य करने में परिवार के लोगों की सलाह लें, वो ज़्यादा जानते हैं कि आपके लिए क्या सही है और क्या गलत है। आज उन लोगों के लिए थोड़ा तनाव भरा हो सकता है जो नई जॉब ढूंढ रहे हैं। हालांकि ट्राई कीजिए, सितारे आप ही के साथ हैं, लेकिन आप में से कुछ लोगों को निराशा भी हाथ लग सकती है, क्योंकि हर दिन सबके लिए एक जैसा नहीं होता है।
तो चलिए बढ़ते हैं हम आगे स्वास्थ्य की तरफ। तो स्वास्थ्य की बात करें तो स्वास्थ्य की ओर ध्यान देना बहुत ही ज़रूरी है आपका। नसों में खिंचाव हो सकता है, जिसकी वजह से शरीर में थकान महसूस होती रहेगी। बेहतर यही होगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा आराम फरमाएं। अभी सर्दी जुकाम, गला खराब भी हो सकता है, सावधानी रखिए। ठंडी चीज़ों से परहेज करना होगा। अगर आप काढ़े का इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही अच्छे फायदों को देख सकते हैं अपने ऊपर। एलोपैथी की दवाओं का अभी इस्तेमाल मत कीजिए। बाकी का स्वास्थ्य ठीक रहेगा। और हाँ, आप में से कुछ लोगों को आलस की स्थिति बनी रह सकती है। आराम ज़्यादा भी मत कीजिएगा, वरना आलस बनी रहेगी, जिससे आपका काम करने में दिल नहीं लग पाएगा। अच्छा, आप में से कुछ लोगों को पैरों में चोट या मोच लग सकती है, इसलिए सावधानी बरतनी होगी। खासकर अगर आप ड्राइविंग कर रहे हैं तो विशेष रूप से वहां आपको ध्यान रखना ही होगा। तो चलिए बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। सबसे पहले बात करते हैं कि आज आपको अपने घर में से जो जाले लगे हुए हैं और डस्टिंग वगैरह है उसे कर लेनी चाहिए। जाले साफ कर दीजिए, इससे जो है लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है। अगर घर में आप रात को जूठे बर्तन छोड़ देते हैं और सुबह वॉश करते हैं तो आप ऐसा अब से मत कीजिए। अगर आप रात को ही जूठे बर्तन साफ करते हैं तो इससे जो है बरकत बनी रहती है। और साथ ही साथ में अपने मस्तक पर जो है आपको हल्दी का तिलक लगा लेना चाहिए। अगर आप मस्तक पर नहीं लगा सकते तो आप गले में लगा सकते हैं, गले में सेंटर में। तो इससे जो है बरकत सारा दिन बनी रहती है। पॉजिटिव विचार आपके मन में आते ही रहेंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलेगा। धन्यवाद।